असलाम लेकुम डियर स्टुडेंट्स बैटा आज हम एक्सरसाइज नंबर 9.2 कॉस्टन नमर 6 क्या सॉल्व करेंगे 9.2 का जो के हमारे पास है जिसकी स्टेटमेंट है यूस डिस्टेंस फॉर्मॉला तो वारिफाई दा पॉइंट्स A, B, C आर को लिनियर बैटा इसके जो को लिनियर की डेफिनेशन है कि हम दो साइटS A, B प्लस C, A का डिस्टेंस लेंगे वो हमारे पास एक्वोस टू B, C आना चाहिए और बैटा जैसे के हमें पता है हमारे पास डिस्टेंस फॉर्मॉला क्या है X2-X1 का होल स्केर प्लस Y2-Y1 का होल स्केर और बैटा ये उपर हमारे पास क्या आगया? स्केर उटा अगया ठीक है बैटा? और A, B इस एकोस टू बिटा इसी तरह अब हम इसमें distance formula पूट करते है x2 minus x1 तो बिटा ये हमारे पास 0 minus 3 का whole square बिटा plus बिटा इसी तरह 7 plus 5 का whole square बिटा और बिटा ये उपर के आगया हमारे पास square root आगया बिटा इसी तरह minus 3 का हम square करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा बिटा 7 plus 5 करेंगे तो हमारे पास बिटा ये क्या बनता है 12 बन जाता है बिटा 12 का square बिटा ये square root आ गया ठीक है अब इसको हम आगे further solve करेंगे तो ये हमारे पास बिटा 9 plus 144 और ये square root बिटा हमारे पास ठीक है बेटा इन दोनों को add करेंगे तो हमारे पास answer जो आएगा वो 153 square root बेटा 153 का अगर square root हम लेखें तो हमारे पास कुछ ये बनता है 9 multiply by 17 और 9 का square root हमें पता है बेटा वो 3 होता है और under root 17 बेटा as it is आजाएगा ये बेटा हमारे पास a b आगया बेटा अब बेटा इसके बाद हमने find करना है b c find out करना है बेटा b c is equals to हमारे पास बेटा क्या होगा minus 2 minus 3 का whole square x2 minus x1 बेटा as it is उसके बाद plus 15 plus 5 का बेटा whole square ठीक है और ये उपर बेटा क्या आगया हमारे पास square root बेटा बेटा अब इसको अगर हम further solve करें तो हमारे पास देखो minus 3 minus 2 जो है ये minus 5 है तो बेटा minus 5 का square ये as it is बेटा 15 plus 5 बेटा ये हमारे पास क्या हो जाएगा 20 का square और बेटा उपर इसके क्या आ रहा है square root बेटा ये 25 plus बेटा 20 का square करेंगे तो हमारे पास बेटा 400 और बेटा answer is equals to क्या आगया मारे पास 425 आगया और ये square root हो गया बेटा 425 को बेटा हम क्या लिख सकते हैं understood बात है 25 multiply by 17 लिख सकते हैं 425 होगा तो 25 का square root तो 5 आगया और ये यहां पे हमारे पास बेटा क्या आ जाएगा as it is 17 आ गया square root में बेटा ठीक है बेटा ये हमारे पास BC का एक final answer आ गया अब बेटा next time ने find करना है CA बेटा तो CA हमारे पास understood है वो क्या होगा बेटा 0 plus 2 का whole square plus बेटा फिर हमारे पास क्या आएगा plus 7 minus 15 का whole square बेटा और उपर क्या आगया square root आ गया बेटा 2 का square तो as it is आगया दूसरी तरफ हमारे पास क्या आ जाएगा plus into minus 8 का whole square और उपर बेटा ये square root फिर बेटा next हमारे पास हम आगे इसको solve करेंगे 2 का square किया तो हमारे पास बेटा क्या आ गया 4 8 का square किया तो 64 बेटा 64 प्लस 4 बेटा क्या answer आ गया 68 square root और बेटा 68 का square root हम जब निकालेंगे तो हमारे पास 2 under root 17 आता है अब बेटा हमने इस पे किसकी definition apply करनी है co linear points की ठीक है by applying condition of co linear points ठीक है बेटा और वो हमने सबसे पहले वहाँ पे condition लिखी भी थी अब वो हम जड़ा solve करके देखता है ये a b plus c a बेटा ये इसकी हम answers देखते है मारे पास एक का answer a b का आया था 3 under root 17 बेटा दोसे का आया था बेटा 2 under root 17 बेटा हमने पता है under root 17 यहाँ पे common आ गया bracket में 3 plus 2 रह गया बेटा और बेटा है मेरे पास क्या आ गया 5 under root 17 और बेटा ये किसकी equal आ गया b c की equal आ गया इस तरह आपके पास ये प्रूव हो गया जो given points है हमारे पास बेटा ये क्या है coal linear points है बेटा ये एक final answer इसका हो गया बेटा है